चलिए देख लिया जाए एक एक करके सारे प्रॉब्लम को हम लोग देख लेते हैं। पहला नंबर जो प्रॉब्लम कह रहा है, ये बहुत बार आपके cgl के एग्जाम में पूछा जा चुका है और लगातार पूछता है हमेशा। यहां पे एक फॉर्मूला याद रखिएगा, क्या होता है फॉर्मूला पता, क्या हीट एंड ट्रायल यहां लग रहा है दोस्तों? आए तो यहां पे एक फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर। बहुत बार आपको हम बताएं हैं, चार तरह का फॉर्मूला होता है जिसमें यहां जो यूज होगा वह हम लिखा रहे हैं, half of A plus B plus C into three of three of A square plus B square plus C square minus A plus B plus C का होल स्क्वायर। चार तरह का फॉर्मूला होता है, चारों को ध्यान रखिएगा। और जो फॉर्मूला होता है इसी का हम लिख देते हैं, A plus B plus C, याद है कि नहीं को बोलिए क्या हो जाएगा यहां पर, A plus B plus C का whole square minus three A B plus B C plus C A, एगो ये हो गया। और एगो क्या होता है बोलिएगा, A plus B plus C into बोल दीजिए A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A या ए सी। क्लियर है? एगो और फॉर्मूला होता है, याद है, half of A plus B plus C into A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। चारों का यूज होता है आपके एग्जाम में, चारों से प्रॉब्लम पूछे जाते हैं। लेकिन अभी रिसेंटली एगो ई फॉर्मूला और एगो ई ऊपर वाला, ई सब से क्या है खूब पूछता है। लेकिन ऐसे प्रॉब्लम में हम बताए हैं बाय हीट एंड ट्रायल लगाना ज्यादा बेहतर है। यदि नहीं लगेगा तब हम लोग फॉर्मूला का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। तो यहां पर अब आप हमें बताएं A cube plus B cube plus C cube का मान कितना है, एक सौ नवासी माइनस थ्री ए बी सी बराबर। एक बार में हम काम कर रहे हैं, A plus B plus C का मान कितना, छह, A square B square C square का मान कितना, बत्तीस तिया कितना? छियानवे minus A plus B plus C का मान छह का स्क्वायर छत्तीस, कितना हो गया ये? साठ। तो दो से ये छह कई बार में तीन, छह तिया अठारह, एक सौ अस्सी। अब यहां के बाद हम मुजवानी खेलेंगे, एक सौ अस्सी इधर आएगा, क्या हो गया? नौ, एक सौ नवासी में एक सौ अस्सी गया नौ, और ये किसके बराबर? थ्री ए बी सी। तो क्या हम यहां पर ए बी सी बराबर कितना? थ्री बोल सकते हैं। नौ बटा तीन कितना? तीन। इसका मतलब ए बी सी का मान तीन आया, तो तीन माइनस तीन इज इक्वल टू कितना? जीरो। ऑप्शन नंबर कितना हो गया दोस्तों? चार। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बच्चे, इसको रिमेंबर रखना है, इसका भी इलाज है, कैसे याद रखना है, समझ में आ रहा है ना? सब चीज का अपना तरीका होता है, वो सब के लिए जगह पे आइए थोड़ा सा। चलिए, ये सब जब अलजेब्रा बताएंगे ना, सारा चीज का प्रूफ देंगे कि कैसे आता है। ये उड़ा दें इसको, कलम थोड़ा स्पीड में चलाइए, ऐसे स्लो में थोड़े चलेगा। यहां पे आप समझिएगा एक और कंसेप्ट, इसको भी ध्यान रखिएगा। यदि यहां पर कोई एक प्लेटफॉर्म है, एक्स है और ये क्या है, वाई है। एक बंदा एक्स से किस चाल से चला? ए की चाल से। एक दूसरा बंदा बी कहां से चला? वाई की चाल से। ए, बी की चाल से कहां से चला? वाई से। रास्ते में कहीं पर मिला होगा, यही यहां पर कंसेप्ट है। यहां पर ए है और यहां पर कौन है? बी है। यहां पर यह क्या किया है? मिला है। लेकिन मिलने के बाद, मिलने के बाद ए को अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचने में टी ए टाइम लगा। मिलने के बाद बी को अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचने में कितना समय लगा? टीबी समय लगा। तो यहां ध्यान रखिएगा, रेशियो जो होता है चाल का, speed of A upon speed of B, कैसे याद रखना है? Under root. अब ध्यान से सुनिएगा, यदि हम ए को पहले पकड़ेंगे, ए पे कौन पहुंच रहा है? बी। यदि ए को पकड़े तो यहां समय किसका लेंगे पहले? बी का। यहां नीचे बी को पकड़े हैं तो बी पे कौन पहुंच रहा है? ए। इस रिलेशन से खूब प्रॉब्लम क्या करता है दोस्तों, पूछता है। अब आप बताइए यहां पर क्या कह रहा था कि यात्रा के शेष भाग को क्रमशः छह एक बटा आठ घंटा और कितना घंटा? आठ घंटा। इसका मतलब ए जो है कितना घंटा ले रहा है? अच्छा के अड़तालीस एक कितना? उनचास बटा आठ। और बी कितना घंटा ले रहा है? आठ। तो यदि हम यहां पे आठ रखेंगे बटा ए के जगह कितना, उनचास बटा आठ, आठ कहां चले जाएगा ऊपर, तो अठी अठी चौसठ का स्क्वायर रूट और उनचास का कितना सात। क्लियर हो गया यहां तक। तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम हुआ यहां पर कि दोनों के चाल का अनुपात, तो आंसर क्या देंगे, आठ अनुपात सात। पहला प्रॉब्लम। चार तरह का प्रॉब्लम क्रिएट होगा। अगला प्रॉब्लम क्या हो गया यहां पर, ए की चाल कितना किलोमीटर प्रति आवर है, बत्तीस, यहां कितना है आठ चौके चार गुना है तो सात चौके अट्ठाईस, मतलब बी की चाल क्या होगी अट्ठाईस। तीसरा प्रॉब्लम पूछेगा दोनों के बीच का दूरी, तो निकालने का तरीका है ए और बी का चाल निकल गया है ना, तो दूरी के लिए चाल गुना समय। यहां पर कौन पहुंच रहा है बी, कितना समय आठ घंटा, तो बी का चाल कितना अट्ठाईस गुना आठ। यहां से यहां कौन तय कर रहा है ए, कितना समय, ये किस चाल से है ए बोलिए बत्तीस, इतना गुना बत्तीस। और तीसरा प्रॉब्लम पूछेगा कि दोनों के मिलने का समय क्या है। ये जो मिला है, यदि आपसे इसी प्रॉब्लम में पूछ दे मिलन टाइम क्या है, तो ध्यान रखिएगा root under T A into कितना टी बी, दोनों का क्या होगा गुणनफल। यहां से भी दूरी निकलेगा। यदि आप मिलन टाइम निकालें और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है तो अपोजिट डायरेक्शन में चाल क्या हो जाएगा योग, रिलेटिव स्पीड दोनों बत्तीस प्लस कितना अट्ठाईस, अब मिलन टाइम यहां से निकालिएगा जो वैल्यू आएगा गुना कर देना है। ये चार तरह का प्रॉब्लम यहां से पूछा जाता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा आप। चलिए तीसरा नंबर में क्या कह रहा है, ये तो बाबू बोर्ड मास, लेकिन बोर्ड मास में बच्चा एकदम उठा पटक कर जाता है। आपके एग्जाम में फिक्स हो गया है आज के समय में बोर्ड मास एगो तो फिक्स है, cgl हो, सीएचएसएल हो या कोई भी एग्जाम हो, एनटीपीसी हो या कोई भी एग्जाम हो, लेकिन वह एग्जाम में एक से ज्यादा भी बोर्ड मास आपसे क्या करेगा पूछ लेगा, दो गो तीन गो ये भी पूछ सकता है आपसे। यहां पर देखिएगा थोड़ा ध्यान से कैसे सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट का खेला देखिएगा। यहां पर ये पहले यहां पर हम इसका क्रिया करते हैं, यहां देखिए बोर्ड पे जो घेरा हुआ है, पहले किसका क्रिया हुआ ऑफ, पांच दूनी दस, फिर किसका भागा चालीस में दस से कितना चार, चालीस में दस से कितना चार, यहां के बाद क्या हो गया ये गुना। अच्छा यहां अब देखिए ब्रैकेट लगा हुआ है, यहां से लेके यहां तक, ये वाला पोर्शन इधर है, तो सबसे पहले ये जो ब्रैकेट है बारह में कौन घटा नौ, कितना तीन, तीन हो गया। अब पहले फिर भागा न होगा यहां, यस या नो, आठ में अठारह में छह से भागा तीन गुना तीन। रुक जाइए, अभी गुना करके नौ नहीं कीजिएगा, क्योंकि यहां फिर क्या है दोस्तों, ऑफ है। समझ में आ रहा है ना? फिर यहां पे क्या हो गया बोलिए, तीन माइनस आठ कितना, माइनस पांच माइनस माइनस प्लस पांच पांच दस। क्लियर हो गया? तो हमें क्या मिला यहां बोलिए, तीन गुना तीन ऑफ दस, या कहां गया जी, कहीं मिस्टेक हुआ क्या? आए एक मिनट, माइनस माइनस कितना, प्लस ऑफ हो गया ये। इधर एक बार कैलकुलेट करके देखिए तो, एक मिनट रुकिए ना, छह से कई बार में तीन, यहां तीन ना आएगा जी, आ यहां कितना हो गया बोलिए, तीन। ऐसे नहीं लिखाएगा, गलती हो जाएगा, रुक अभी, यही तो बोर्ड मास का है। यहां तीन आया, छटपटाइएगा गलती हो जाएगा, तीन, फिर गुना कितना आया बोलिए, तीन ऑफ ऑफ। क्लियर है? अब यहां से कितना आ गया, पांच। क्लियर है? अब फिर माइनस माइनस, हाँ, अब भागा पच्चीस, नहीं तो एक्सीडेंट होना क्या है, तय है। समझ में आ रहा है ना बात? यही बोर्ड मास का है। अब आप देखिए पहले इसमें किसका क्रिया होगा, ऑफ। ये तीस ना है दोस्त, वो है ऑफ का क्रिया, तीन पचे पंद्रह तिया पैंतालीस और पांच, ये क्या दिया पचास, तो चार का पचास भागा, अब भागा कितना दो, तो चार दूनी। बहुत बच्चा इस सब में मिस्टेक कर जाता है, इसलिए ध्यान रखिएगा, बोर्ड मास तो गलती नहीं होना चाहिए। कलम थोड़ा स्पीड में चलाएं बच्चे, ऑनलाइन वाले सब एकदम अच्छा है ना, जल्दी से कमेंट कीजिए। आते हैं नेक्स्ट नंबर, जल्दी जल्दी देखते चलिए, अभी तीन नंबर में है दोस्त। ए, ये तो डायरेक्ट बन गया होगा। आपको पता है पाई चार्ट में यदि हम टोटल डिग्री की बात करें तो कितना होता है तीन सौ साठ, और यहां कितना संख्या है टोटल चौबीस सौ। तो हमसे क्या पूछा है, किस कार्यालय में कर्मचारी की संख्या छह सौ है। हम देख लेते हैं कि ये छह सौ कितने डिग्री के बराबर है। यदि थोड़ा सा कंसेप्ट अच्छा है आपका, ये चौबीस सौ वन फोर्थ है, तो वन फोर्थ का मतलब कितना डिग्री जाएगा, न चौके छत्तीस नब्बे डिग्री जाएगा। यदि दिमाग अच्छा से काम करा, नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री कहां है, डी का, कौन सा हो गया डी। यदि ऐसे नहीं लिखना है तो लिख देते हैं चौबीस सौ टोटल है, तो चौबीस सौ के कारण टोटल कितना डिग्री, तो हमें चाहिए कितने का मान छह सौ, तो कितना डिग्री नब्बे डिग्री। और ये नब्बे डिग्री किस विभाग में है, डी में है।
अगला देखते चलिएगा बच्चे, आपके एग्जाम में एकदम ये सब चीज ध्यान रखिए। पार्टनरशिप में प्रॉफिट का बंटवारा कैपिटल इनटू टाइम। यदि टाइम पीरियड हर एक के लिए आपस में क्या हो, बराबर हो, तो जो प्रॉफिट होगा वो केवल किसके रेशियो में जाएगा, पूंजी के रेशियो में जाएगा, क्योंकि टी का कहानी क्या हो जाएगा, खत्म। करा ए और बी एक व्यवसाय शुरू करते, एक कुल पूंजी का ए जो है टोटल पूंजी का तैंतीस एक बटा तीन का फ्रैक्शनल वैल्यू एक बटा तीन, और बी शेष पूंजी निवेश करता है। अच्छा, हम टोटल पूंजी को क्या मान लें, तीन, तो ए तीन का एक बटा तीन कितना, एक, और बी शेष तीन में एक निकल गया दो, तो ये किसका अनुपात निकला बताइए, पूंजी किस रेशियो में, एक अनुपात दो। अब क्या कह रहा था, यदि वर्ष के अंत में, प्यारे बच्चों वर्ष के अंत में दोनों के लिए समय क्या गया, बराबर, समय बराबर गया, तो जिस रेशियो में पूंजी उसी रेशियो में क्या हो गया, प्रॉफिट किस रेशियो में, वन इज टू टू हो गया। क्योंकि यदि हम समय दोनों का बारह बारह महीना लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ढोने से कोई फायदा नहीं है। टोटल लाभ एक सौ बासठ हजार जो भी बोलना है बोलिए, हम इस जीरो को ढो नहीं रहे हैं। यहां टोटल कितना, तीन, तीन के कारण एक सौ बासठ, एक के कारण कितना हो गया बोलिए, एक के कारण तीन पचे पंद्रह चौवन, एक चौवन तो बी दो एक सौ आठ, जिसमें एक सौ आठ पर तीन गो जीरो होगा, मार के बढ़िए। ये सब चीज समझ में आ रहा है ना सबको? एग्जाम में बच्चे ये सब चीज इसके बाद लिखा नहीं जाएगा। यदि इसके बाद भी आप लिख के बनाते हैं तो एग्जाम में रेस से क्या है, अभी आप बाहर हैं, लेकिन हमको तो सबको लेके चलना रहता है दोस्त, ये सब चीज लिखना नहीं चाहिए। चलिए, जहां डेटा आसान हो फटाक से आगे बढ़ जाइएगा। ये प्रॉब्लम देखिए क्या कह रहा है आपका, प्रॉब्लम नंबर कितना है, छठा। ध्यान दीजिएगा, लिखने का स्टाइल क्या है यहां, इस चीज को समझिए आप। कह रहा है ए एक काम का पच्चीस प्रतिशत भाग पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है, पंद्रह दिन तक काम किया। अब यहां लॉजिकल आप बात सोचिए, ए पच्चीस प्रतिशत भाग कितने दिन में, पंद्रह, अब किया कितना दिन, इसका मतलब पच्चीस प्रतिशत किया होगा। अरे यस या नो, पच्चीस प्रतिशत का मतलब कितना, वन फोर्थ। इसका मतलब ए जो है कितना काम, वन फोर्थ कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में। तो पूरा काम जो ए है वो कितना दिन में करेगा, साठ दिन में। क्लियर है। अब क्या कह रहा है, फिर शेष काम को अकेले बी ने कितने दिन में किया, तीस। अब बताइए चार में कितना काम हो चुका, एक तो बचा कितना काम, तीन बटा चार। तीन बटा चार कौन कर रहा है? बी। कितना दिन में? तीस। मुजवानी ने किए तीन से कई बार में दस, दस चौके चार, मतलब बी उसी काम को कितने दिनों में करेगा दोस्तों? चालीस दिनों में। तो हमसे क्या कह रहा है, ए और बी साथ मिलकर कितना प्रतिशत भाग? पचास। तो सबसे पहले टोटल यदि वर्क की बात करें तो एक सौ बीस साठ से कई बार में चालीस से तीन, लेकिन हमें टोटल एक सौ बीस काम नहीं करवाना है, इसका कितना परसेंट? पचास परसेंट का मतलब अधिया कितना काम करवाना है? साठ। किससे? दोनों से, दोनों का क्षमता तीन दो पांच, करवाना कितना काम है? साठ। तो कितना समय लगेगा? साठ बटा पांच कितना? बारह। चलिए देखते चलिए फटाफट अगला। ये तो एकदम आसान प्रॉब्लम हो गया दोस्तों, क्या इसके लिए भी कोई रॉकेट साइंस चाहिए क्या? निका ये सब यदि अब नहीं कर रहे हैं ना दोस्त, तो हम करवाएंगे। पैसा पैसा देके आइल है, है ना, सब करवाएंगे दोस्त। एलसीएम कोई बताएंगे कितना आए? एक सौ, लेकिन एकरो एलसीएम बहुत बच्चा इसे ऐसे करके निकाल ले होगा, हमको पता है। अब यहां ऑप्शनों से चलिए, चार है तो कितना से कटना चाहिए? चार से कटना चाहिए, एक सौ छियासी नहीं होगा, अरे एक सौ सड़सठ होगा, छिहत्तर और ये आया, इसका मतलब बारह है तो तीन से भी कटना चाहिए, सात एक आठ नहीं होगा, हो गया। जैसे निकालना है निकालिए, ये बच्चा वाला खेला है, इस सब में कोई ये नहीं हो जाएगा कि ई मेथड से बनाए तो ये बेस्ट है, वो मेथड से बनाए तो वो बेस्ट है, जिसको जैसे बनाना है बना जाइए, लेकिन बनाइए। समझ में आ रहा है ना? यहां देखिएगा, देखिए आपके एग्जाम में ज्योमेट्री बहुत ज्यादा पूछे जाएंगे, समझ, और ज्योमेट्री में ऐसे प्रॉब्लम कुछ जरूर रहेंगे जो आपके दिमाग को थोड़ा सा क्या करेगा, डेविएट करेगा कि करना क्या है। अभी और आगे मिलेगा बड़ी खतरनाक खतरनाक ज्योमेट्री सर, जो एनटीपीसी में भी, एनटीपीसी में खास ध्यान रखिए कि cgl वाले प्रॉब्लम को ही क्या करेगा, कॉपी पेस्ट करेगा आपका, हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए आप, क्योंकि वही काम करता है वह। एबीसीडी एक क्वाड्रिलेटरल है, एंगल सी और डी के द्विभाजक कहां पर मिलते हैं? ई पर। एक चतुर्भुज बनाइए, लेकिन गलती क्या है, आप लोग को जब भी चतुर्भुज बनाने बोलेगा ना, सबसे पहले या तो आयत बनाइएगा या क्या बनाइएगा, वर्ग बना दीजिएगा। ये आयत वर्ग ने न बोला है, कोई भी रैंडमली आप क्या कीजिए, क्वाड्रिलेटरल बना दीजिए। चार गो भुजा होना चाहिए, काम क्लियर है, बन गया क्वाड्रिलेटरल। ए बी सी और डी। अब क्या कह रहा था प्रॉब्लम में, सी और डी के समद्विभाजक का मतलब एंगल बाइसेक्टर, सी का एंगल बाइसेक्टर ये और फिर किसका, डी का एंगल बाइसेक्टर ये। एंगल बाइसेक्टर का मतलब ये दोनों कोण बराबर और ये दोनों कोण आपस में बराबर। कहां पर मिल रहा है बताइए तो ये ई बिंदु पर मिल रहा है, ठीक है। सीईडी, सीईडी ये एंगल कितना है दोस्तों, 57 डिग्री दिया हुआ है। और क्या दिया हुआ है, एंगल ए कितना है, 47 डिग्री है आपसे एंगल बी। अब आप यहां देखिएगा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, यहां कितना डिग्री है, 57। तो आप बताइए ये एगो क्रॉस और ये एगो सही, ये दोनों मिलकर कितना देगा दोस्तों, 180 आ माइनस सत्तावन कितना, 123। ध्यान से सुनिएगा मेरा लॉजिक, 123। अब बताइए ये एगो क्रॉस और एगो सही दोनों मिलकर, यहां भी एगो क्रॉस और यहां भी एगो सही, ये दोनों भी मिलकर कितना देगा, 123। क्यों पता चल रहा है ना, क्योंकि ये क्या है बच्चे, इसका एंगल बाइसेक्टर है, यस या नो। तो जो दोनों का योग होगा वही ये दोनों। इसका मतलब हम यहां से कह सकते थे C प्लस जो D होगा ये टोटल क्या होगा पता चला, 123 का कई गुना, दो गुना, 123 का कई गुना, तीन दूनी छह, बारह दूना चौबीस, कितना 246। क्या कोई दिक्कत है? इसका मतलब अब C और D 246 ये कितना 47, तो चतुर्भुज के चारों कोनों का योग 360। 360 में क्या घटा दें हम बताइए, छियालीस, दो सौ छियालीस अब प्लस कितना सैतालीस, सात छह तेरह, चार चार आठ, एक नौ, दो सौ तिरानवे गया, दस में तीन गया कितना सात, फिर यहां कितना हो गया पंद्रह में नौ गया कितना छह। देखिए तो है 67 डिग्री। चलिए लिख लीजिए जल्दी से, 67 डिग्री। आगे की ओर बढ़ जाए बच्चे, आते हैं नेक्स्ट नंबर प्रॉब्लम। जल्दी जल्दी थोड़ा कलम चलाइए बच्चे, प्रॉब्लम बहुत है। आया जाए। फिर यहां देखेगा ज्योमेट्री में क्या कह रहा है, त्रिभुज एबीसी की भुजाएं एबी और एसी क्रमशः बिंदु डी और ई तक बढ़ाया गया है, एंगल बाइसेक्टर पी पर मिलते हैं, ये दिया हुआ है। ये तो एकदम घिसा पीटा प्रॉब्लम पूछता है, ये कंफर्म रहिए, cgl तीजीएल हमेशा एनटीपीसी यही चीज पूछेगा, खाली डेटा क्या करेगा अलग अलग। दो प्रॉब्लम यहां पर बनेगा। ये देखिएगा, यदि यह आपका ट्रायंगल है एबीसीडी, ए है बी है और सी है, ए बी को बढ़ाए हैं कहां तक डी, और एसी को बढ़ाए हैं कहां तक ई, तो ये एंगल का बाइसेक्टर पता है ना बच्चे, और इस एंगल का बाइसेक्टर ये कहां पर मिला? P पर। तो आपको याद होना चाहिए ये एंगल क्या होगा, 90 माइनस ए बाय टू। कंफर्म है ना बच्चे? अब बताइए आपके प्रॉब्लम में दिया क्या है, ए का मान 78, तो अब सॉल्व कर लीजिए। 90 माइनस दूसरे कई बार में हो गया उनचालीस, तो कितना आ गया ये 51। यदि एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर होता है तो ये क्या हो जाएगा, 90 माइनस ए बाई टू। यदि यही इंटरनल एंगल बाइसेक्टर होता तो क्या होता, 90 प्लस ए बाई टू, जो यहां आगे है प्रॉब्लम ऐसा है ना एगो प्रॉब्लम। दसवां नंबर देखते हैं ज्योमेट्री। चलिए ये दसवां नंबर आपको सिर्फ घुमाया है और कुछ नहीं किया है। यहां एक मजेदार कंसेप्ट आपको सिखाएंगे अभी, देखते हैं क्या है। यहां पर आपसे एक वर्ड बोला है, कौन सा एंगल, परवर्ती। क्लियर है? रिफ्लेक्स कहीं लिखा हुआ है इंग्लिश में, रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स एंगल बोला जाता है 180 और 360 के बीच के कोण को। समझ में आ रहा है ना? कहने का मतलब यदि कोई एंगल अल्फा है, उसका रिफ्लेक्स निकालना हो तो 360 माइनस अल्फा हम बोलते हैं। समझ में आ रहा है यही चीज? इसका मतलब यदि कोई एंगल ऐसे दिया हुआ है, ये अल्फा है, इसका रिफ्लेक्स निकालेंगे तो हमें क्या करना होगा, 360 में से क्या घटाना होगा दोस्तों, अल्फा को घटाना होगा। यही इसका क्या देता है, रिफ्लेक्स एंगल। अब आप यहां पे समझिएगा, ओ केंद्र वाले वृत्त में चक्रीय चतुर्भुज एबीसीडी की रचना की गई है। अच्छा, सबसे पहले चक्रीय चतुर्भुज का मतलब समझ में आ गया, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। वैसा क्वाड्रिलेटरल जिसका चारों शीर्ष कहां पर हो, वृत्त के परिधि पर हो। प्यारे बच्चे, ये ए है, बी है, सी है और डी है। ध्यान से सुनिएगा। अब क्या कह रहा है, ए और सी को ओ से जोड़ा गया है। अब यहां ओ क्या है, केंद्र है। ए बी सी ये एंगल कितना दिया हुआ है टोटल 2p, और ये एंगल कितना दिया हुआ है 3p। आप देखते चलिएगा अभी। अच्छा, अब सवाल है सेंटर कहां होगा, यही चीज देखना है आपको, इसी का खेला होगा यहां, ध्यान से सुनिएगा। सेंटर लगभग बच्चा गलत क्या कर बैठता है, इसको मिलाएगा, इसको विकर्ण पे क्या करेगा, सेंटर ले लेगा। नहीं, विकर्ण पर सेंटर तब होता जब यह आयत या क्या होता वर्ग, क्योंकि इसके सामने का कोण क्या होगा, यदि सेंटर होगा तो व्यास का काम करेगा, व्यास का काम करेगा तो एंगल कितना 90। लेकिन यहां आप देखिए तो थोड़ा ध्यान से, आमने सामने के कोणों का योग क्या होता है 180। तो यहां 2p मुजवानी खेलेंगे, 3p कितना 5p, 180, तो p का मान 36, तो 36 दुनाई 72, 36 तिया 108। अब यही चीज आप सीखिएगा कि सेंटर होगा किधर, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको बताना है यहां, यदि कुछ देर के लिए यह व्यास होता तो यहां कितना बनना चाहिए, इसका मतलब सेंटर तो यहां पे होगा नहीं। अब बताइए सेंटर इधर शिफ्ट होगा कि इधर शिफ्ट होगा? सोच समझ के, अरे भाई इधर उधर के चक्कर में गड़बड़ाओ नहीं। सुनिए इधर देखिएगा, यदि ये 90 हम आगे जितना बढ़ेंगे एंगल उतना छोटा होते चले जाएगा ना, यस या नो? नहीं हो समझ में आया तो हां बोल दे, है ना। इसका मतलब सेंटर जो है आपका इधर कहीं ना कहीं क्या होगा, जा रहा होगा। आए नहीं समझे? यदि कुछ देर के लिए हम बोले, कुछ देर के लिए ये एक चक्रीय चतुर्भुज है, आयत या वर्ग है, कंफर्म है ना। अब आप बताइए थोड़ा सा, यदि आपका ये 90 डिग्री है, सेंटर यहां पे है, क्लियर है, इधर हम बढ़ेंगे, इधर जाएंगे, आगे की ओर बढ़ेंगे, आप ही सोचिए, ये थोड़ा सा समझना होगा, जितना आगे बढ़ेंगे इसको इधर करेंगे एंगल उतना क्या होगा, छोटा होता चला जाएगा। और नहीं हो यहां पे यदि समझ में आ रहा है, किधरों ले लीजिए, आंसर पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। चलिए सेंटर यदि हम यहां बोले, ध्यान से सुनिएगा, ये ओ ऐसे करके चलिए यहां मिला दिए हम इसको, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, यहां क्या हो गया, ये ओ, क्लियर है। अब आप बताइए हमें एक चीज, ये देखिए तो इसके द्वारा, इसके द्वारा परिधि पर कितना बना है, 72, तो इसी के द्वारा केंद्र पर परिधि का दो गुना एक सौ कितना, 44। तो अब हमें इसका कौन सा एंगल चाहिए, रिफ्लेक्स चाहिए। तो रिफ्लेक्स के लिए अभी बताए क्या हो जाएगा, 360 माइनस एक सौ चौवालीस, दस में चार गया, छ, चार गया, छ दो सौ सोलह। ध्यान रखना है ये सब, ये सारा एकदम रिपीटेड प्रॉब्लम है, ये सब चीज पहले कहीं ना कहीं cgl वगैरह पूछ चुका है ये सब भी चीज। चलिए आगे की ओर बढ़ जाएं बच्चे।
आते हैं नेक्स्ट नंबर, जल्दी से कीजिए दोस्तों। यहां इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन, कैलकुलेशन तो इतना करना पड़ेगा। करा एक संख्या ए का ग्यारह बटा पांच संख्या बी के बाईस प्रतिशत के क्या है दोस्तों, बराबर है। बोर्ड पे देखिएगा, ए का कितना बोला है, ग्यारह बटा कितना पांच किसके बराबर है, बी के कितने प्रतिशत, प्रतिशत हटा नीचे सौ, ग्यारह से बाईस कई बार में दो, दो से ये कितना पचास, पांच से ये कितना दस। तो क्या यहां से हम कह सकते थे ए बटा बी बराबर कितना दोस्तों, एक बटा दस। पहला रेशियो निकल गया। अब क्या कर रहा है, करा संख्या बी तीसरी संख्या सी के, ये जो बी है वह किसके, सी का कितना प्रतिशत है बोलिए, दो दशमलव प्रतिशत हटा नीचे सौ, दशमलव उड़ेगा एगो जीरो तो पच्चीस से कई बार में ये चालीस। यहां से क्या बोल दें, बी बटा सी बराबर कितना, एक बटा चालीस। क्या किए थे ये सब? अब सबसे पहला काम क्या है, दोनों को बैलेंस करना। बैलेंस करने का मतलब बैलेंस उसे किया जाएगा जो क्या हो, कॉमन हो। यहां बी कितना है दस और यहां बी कितना है एक, बराबर करने के लिए हम इसी में कितना से गुना कर देते हैं, दस से। अब आप इधर लिख लिए हैं ना बच्चे, इसलिए हम उधर छोटका छोटका लिख रहे हैं। अब आप बताइए यहां पर ए बी और सी, ए कितना आ गया एक, बी कितना और सी चार सौ, यही तो रेशियो निकला। प्रॉब्लम में किसका मान दिया है, सी का मान कितना है पचपन सौ, किसके कारण चार सौ, इसका मतलब चार सौ का मान कितना है पचपन सौ। तो आपसे पूछ क्या रहा है, ये चीज सुनिएगा, क्या पूछ रहा है, ए के अस्सी प्रतिशत और बी के चालीस। अब बचवा पगलाने लगता है, कैसे लिखेंगे सुनिए, ए कितना है एक, एक का कितना प्रतिशत, रहने दीजिए इसको इसी रूप में हो गया, और बी कितना है दस का कितना चालीस, दस का चालीस करेंगे तो चार, अरे हाँ ना कुछ तो बोलिए, अरे दस का चालीस प्रतिशत करेंगे तो जीरो जीरो कटा, कितना दिया चार परसेंट, तो अस्सी चार चौरासी परसेंट का मान चाहिए, लेकिन ये तो रेशियो में खेले हैं ना, परसेंट हटेगा नीचे कितना सौ, तो हम इसको क्या लिखेंगे बोलिए, चौरासी बटा दशमलव कितना, नहीं समझे मेरी बात, अरे हाँ ना कुछ तो बोलिए, अरे भाई चौरासी परसेंट हटा तो दशमलव कितना आठ चार, इसका मतलब कितना का मान चाहिए हमें, एक बार कैलकुलेशन देखिएगा, जीरो तीरो कोई दिक्कत नहीं ना है, ये दो जीरो आ गया, यहां सही है ना जी, एक का अस्सी, अस्सी तो हो गया ये, फिर कितना है दस का चालीस, तो कितना आ गया चार अस्सी चार चौरासी, बिल्कुल सही है। चलिए आए, अच्छा सॉरी, हम यहां पे कटा दिए हैं, है ना, यहां कटाना नहीं था क्योंकि हम यहां परसेंटेज में ना लेके चल रहे हैं। तो बी मतलब कितना हो गया ये बोलिए, दस का कितना, रुक जाइए रुक जाइए ना, यही हो गया, कोई दिक्कत यहां तक? इसका मतलब क्या हो गया, ये चार सौ और ये कितना अस्सी, चार सौ अस्सी, ये कितना चार सौ अस्सी, इसका मतलब कितना सही है ना। अब फोर पॉइंट एट, हमें कितने का मान चाहिए यहां फोर पॉइंट एट। यही सब चीज आपको ध्यान रखना है। अब देखिए तो कैलकुलेशन, एक जीरो उड़ा, यहां से दो जीरो, चार से कई बार में ये बारह, पांच से कई बार में दो, पांच से कितना ग्यारह, दो से छह, ग्यारह छह के छियासठ। है कोई ऑप्शन बी, ऑप्शन नंबर चार। हाँ हाँ, क्यों नहीं निकाल सकते हैं? हाँ अरे कैसे हूं निकाल सकते हैं, बस निकालने आना चाहिए और कुछ नहीं। चलिए कितना नंबर होगा अब, बारह होगा। जल्दी जल्दी कलम चले उड़ा दें इसको, आप लोग लिखने में ही समय लेते हैं। चलिए अगला नंबर प्रॉब्लम उड़ाते चलते हैं हम दोस्त। कह रहा है बिंदु एम और एन, यहां पर एक चीज सुनिएगा, बहुत बार यह चीज पूछा गया है आपके एग्जाम में, यह चीज एकदम वीवीआई करके लिख लीजिएगा डायरेक्ट रिजल्ट के रूप में। यदि यह कोई टावर है, यहां से यह दूरी क्या है एक्स और यह दूरी क्या है वाई, या तो दोनों एक ही तरफ हो या दोनों क्या हो अलग-अलग डायरेक्शन में हो। एंगल ऑफ एलिवेशन परस्पर क्या हो पूरक हो। यदि ये अल्फा तो ये, या यही अल्फा तो ये नब्बे माइनस अल्फा, तो इसका जो ऊंचाई होता है ना वह क्या होता है root under X Y. Remember रखिएगा, एक बार नहीं सैकड़ों बार ये सब चीज पूछता है एग्जाम में। तो यहां पर डायरेक्ट चाहे यह सेम डायरेक्शन में हो या फिर क्या हो, यदि ये एक्स और ये, ये अल्फा और ये नब्बे माइनस अल्फा पूरक होना चाहिए। तो ये अब बताइए यहां पर क्या हो जाएगा, बहत्तर और एक सौ प्रॉब्लम में कह रहा था बिंदु M और N एक इमारत के आधार से एक सीधी रेखा में क्रमशः बहत्तर और 128 मीटर दूर स्थित बिंदु है। इन बिंदुओं से उस इमारत के शीर्ष का उन्नयन कोण परस्पर क्या है दोस्तों? पूरक है। तो इमारत की ऊंचाई, चलिए डायरेक्ट लिख दिए। बहत्तर का मतलब हम क्या लिखेंगे? छत्तीस गुना दो, एक सौ अट्ठाईस का मतलब चौसठ गुना दो, तो छत्तीस का वर्गमूल ये दो गो दो है, एगो बाहर आ जाएगा चौसठ का, तो छह दूनी बारह अठे छियानवे यूनिट। तेरहवां नंबर क्या कह रहा है, इसको आप जैसे बनाना है बनाइए ना दोस्त, तरीका बहुत है बनाने का, देखते चलिएगा सारे बच्चे। चलिए ऊपर कर देते हैं। अगला करा, दो वस्तु ए और बी के क्रय मूल्य का अनुपात चार अनुपात क्या है बच्चे? पांच है। ए और बी के क्रय मूल्य सीपी किस रेशियो में है? आप चाहते तो डायरेक्ट अनुपात में ही लेके चलते, या यदि ऐसे आप ना लेके चलें तो इसको क्या लिख दें, चार एक्स और इसको पांच एक्स। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, अनुपात में भी चल सकते थे। कह रहा है वस्तु पर बेचते समय दुकानदार को वस्तु ए पर दस प्रतिशत और वस्तु बी पर बीस प्रतिशत का लाभ और उसके विक्रय मूल्य का अंतर चार सौ अस्सी। यहां देखिएगा, ए का खरीद मूल्य कितना, चार एक्स, बोर्ड पे खाली ध्यान देना है। दस प्रतिशत लाभ का मतलब ग्यारह बटा दस, यही उसका सेलिंग हुआ होगा। अच्छा, बी का क्रय मूल्य कितना है, पांच एक्स, कितना लाभ है, बीस, बीस प्रतिशत लाभ का मतलब एक सौ बीस बटा सौ, मतलब हम छह बटा पांच को अपने कैलकुलेशन के लिए बारह बटा दस नहीं लिख सकते हैं। अरे एक सौ बीस बटा सौ का मतलब जीरो से जीरो कटा, ऐसा इसलिए लिखे कि निचलका का एलसीएम लेना क्या हो, आसान। अब बताइए दोनों के बीच अंतर, यही ना अंतर हो गया प्यारे बच्चे। नीचे तो दस का दस ही रहा, बारह पंचे साठ और ग्यारह चौके चौवालीस, साठ और चौवालीस का अंतर कितना, सोलह। तो अंतर कितने का आया, सोलह एक्स बटा कितना, दस। नहीं समझे मेरी बातों को, यही किसके बराबर है, चार सौ अस्सी, सोलह तिया अड़तालीस, तो एक्स बराबर। लेकिन हमसे क्या कह रहा था, दोनों वस्तु के क्रय मूल्य का अंतर। यदि अंतर की बात करेंगे तो पांच एक्स में क्या घटेगा, चार एक्स कितना देगा, एक्स, एक्स का मान कितना, अंतर की बात करेगा तो तीन सौ।
जो भी चीज लिख रहे हैं नहीं समझ में आए तो बेहिचक बोलिएगा। चलिए <clears throat> ये देखिएगा, ये प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम को झूठ मूठ का जो है ना खाली बढ़ाया है और कुछ नहीं किया है। यहां पर क्या कह रहा है आप देखते चलिए। जब वर्ष की संख्या प्रतिशत प्रति वर्ष ब्याज दर के आधे के बराबर होती है, मतलब यदि वर्ष टी है तो ये किसके बराबर है, दर का आधा। ये प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग किसी राशि पर साधारण ब्याज राशि का कौन सा भाग है, एक बटा आठवां। मतलब साधारण ब्याज किसका, राशि मतलब मूलधन का। यदि मूलधन आठ तो साधारण ब्याज कितना। साउंड ओके है ना, एक बार कमेंट कीजिए ऑनलाइन वाले। तो साधारण ब्याज कितना, एक। तो सबसे पहले यहां से रेट या समय जो भी निकालना होगा निकल सकता है। तो कैसे निकलेगा, ब्याज बराबर मूलधन कितना, आठ। अच्छा हमसे पूछ क्या रहा है आगे, कह रहा है पंद्रह हजार के लिए उसी ब्याज दर पर आठ वर्ष का, तो पहले दर निकाल देंगे हम लोग। तो ब्याज बराबर मूलधन समय के जगह क्या रखे हम, आर बाय इंटू दर के जगह, अब बटा में कितना, हंड्रेड। क्लियर है। तो ये आठ से दो सौ कई बार में कटा, पच्चीस, तो आर स्क्वायर बराबर पच्चीस, तो रेट कितना, तो सबसे पहले रेट निकालना होगा। अब हमसे क्या कह रहा है यहां पर बताइए, तो डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं सारे बच्चे। रेट कितना है पांच, और समय कितना है आठ, तो ब्याज कितना, आठ पंचे चालीस, किसका चालीस, पंद्रह चौके साठ। है कोई ऑप्शन छह हजार वाला? अरे भाई सौ का मान कितना, पंद्रह हजार, तो फिर कितना, आठ पंचे चालीस का मान। या फिर आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, ब्याज बराबर मूलधन गुना समय गुना दर बटा सौ, जो बोलना है बोलिए, लेकिन बोलिए। आते हैं अगला नंबर पंद्रह, ये तो अभी तुरंत बताए हैं। यदि बच्चे बाह्य अंतः कोण समद्विभाजक का ही मीटिंग पॉइंट क्या कहलाता है, अंतः केंद्र कहलाता है। यदि अंतः केंद्र बोलेगा तो एंगल क्या होता है, नब्बे प्लस ए बाई टू, ए के जगह अठासी बटा टू चौवालीस, तो एक सौ चौंतीस बी आई सी। कैसे होता है फिगर नहीं पता चला जी।
ये ए है, ये बी है और ये सी है। एंगल बाइसेक्टर का मीटिंग पॉइंट ही क्या बनाता है बच्चों? अंतः केंद्र। तो ये एंगल क्या हो जाएगा? 90 प्लस ए बाय टू। या तो यहां पर कहता आई जो है यह कोण समद्विभाजक का प्रतिच्छेदी बिंदु है, यहां प्रतिच्छेदी बिंदु ना बोल के इस आई को क्या बोल दिया? अंतः केंद्र बोल दिया। तो बतवा क्या है? सेम है। चलिए अगला सोलह, यहां देखिएगा क्या कह रहा है आपका, यदि एक गोले का आयतन उतनी ही त्रिज्या वाले बेलन के आयतन के बराबर, अच्छा गोला का आयतन क्या हो गया? चार बटा तीन पाई आर क्यूब, और बेलन का उतनी ही त्रिज्या, तो दोनों का त्रिज्या सेम ले लिए, पाई से पाई कट गया, स्क्वायर यहां आर दिया तो आर बटा एच बराबर कितना? तीन बटा चार। तो एकदम नुनू वाला पूछा है। यहां देखिएगा इसको कैसे बनाएंगे, यही चीज आपको सीखना है दोस्तों। इस सब में यही सब एगो दूगो प्रॉब्लम मिलेगा जो आपको लगेगा समय क्या कर रहा है, ज्यादा ले रहा है, लेकिन ये बिल्कुल समय ज्यादा नहीं ले रहा है। सुनिएगा ऐसे प्रॉब्लम को कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले ऐसे प्रॉब्लम को तो बोलता है क्या करें, बाय प्रोसेस, लेकिन आप ही बताइए बाय प्रोसेस करके ऑप्शनों लाना है इस टाइप से। हम अपने सुविधा के लिए सबसे बेहतर तरीका क्या लगाए, थीटा का मान। जो भी थीटा का मान यहां रखेंगे जो आंसर होगा वह मान को क्या करेगा, सेटिस्फाई। लेकिन यहां एक चीज का ध्यान रखना है कि थीटा का मान आप रखें तो दो ऑप्शन आपका मैच नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि वह आंसर आएगा तब तो दो दो ऑप्शन मैच होगा। वैसे सिचुएशन में आपको थीटा का मान क्या करना होगा, चेंज करके लेना होगा। तो हम पहले ऑप्शने चेक कर लेते हैं, मैच तो नहीं ना कर रहा है। अब मुजवानी करेंगे, थीटा का मान हम क्या लिए बताइए, 45। मुजवानी करेंगे, जैसे 45 लिए 1 और 1 कितना, 2 प्लस कितना, रूट टू ये दिया। 1 लिए तो 1 1 कट गया, कितना दिया, 1 लिए तो 1 1 कट गया, क्या दिया, 1 लिए तो क्या हो गया बोलिए, 1 1 2 माइनस रूट टू। इसका मतलब ऑप्शन मैच करने वाला नहीं है। तो अब थीटा का मान डायरेक्ट यहां रखेंगे बोर्ड पे, देखिए कॉट के जगह और कॉस का मतलब एक बटा रूट टू, यहां भी कितना one minus one by root two. अब आप बताइए वन प्लस रूट अंडर एक बार में रूट टू प्लस यहां रूट टू माइनस, अरे दोनों में रूट टू रूट टू का कहानी खत्म, रूट टू प्लस वन बटा ऊपर नीचे गुना कर देते हैं और नीचे कितना, root two plus one, yes या नो। तो ये value a plus b a minus b कितना दे दिया, a square minus b square one. और ऊपर में दो गो था, ए गो क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, रूट टू प्लस और नीचे वन, कहानी खत्म। तो वन वन कितना, टू प्लस रूट टू। बताइए किस ऑप्शन में आ रहा है, ए नंबर। सबसे बेहतर तरीका है यह। आप यदि बाय प्रोसेस बनाइएगा तो कॉट को किसमें तोड़ना होगा, कॉस बटा साइन, फिर उस ढंग से आपको सिंप्लीफाई करके बढ़ना पड़ेगा। जो नंबर प्रॉब्लम क्या कह रहा है आप देखिएगा। प्रॉब्लम नंबर 18 में आपके समक्ष कह रहा है संख्या कितना से डिविजिबल है, 88 से। तो आपसे क्या पूछ रहा है, b माइनस ए का मान क्या है। आप बताइए 88 का, यहां तो डेटा और आसान कर दिया है, अंतिम कितना अंक, 3 अंक किससे कटना चाहिए दोस्तों, 8 से। अब बताइए यहां अंतिम में बी है तो मुजवानिया निकाल दीजिएगा आप, क्या हो गया आठ, अच्छा अभी नहीं कटा है, ऐसा क्या है, जब अभी नहीं कटा आ तभी कट गया था, इसका मतलब कुछ तो इसमें लोचा। अच्छा चलिए उसको बाद में हम देखेंगे। चलिए ऑनलाइन वाले कोई दिक्कत नहीं होगा। अब बताइए आप 88 से कट रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया, 8 और 11। तो 8 का विभाजिता नियम क्या कहा, अंतिम कितना अंक, 3 अंक। तो यहां पर आठ पंचे चालीस, कितना उतरा 6, तो 6 में 8 के टेबल में कौन जाएगा, चार अठी अठी चौसठ। इसका मतलब यहां पर क्या हो जाएगा बोलिए, आठ ए आठ ए पांच एक चार छह, अब बी के जगह कितना, 4 ले लिए, कंफर्म है। अब आते हैं किसको चेक करते हैं, 11। अब यही चीज समझिएगा, 11 का विभाजिता नियम अल्टरनेट जोड़े हैं कोई, 8 5 13 4 17 और 4 21, और यहां कितना 7 प्लस ए। अब मेरा तरीका सुनिएगा कैसे हम लोग बनाएंगे। यहां पर 11 का विभाजिता नियम बोला अल्टरनेट अंकों के योग का अंतर या तो 0 हो या 11 या 22 कटना चाहिए। अब बताइए यहां 7 है यहां 21 है, तो हम इसको क्या लिखें, 7 प्लस 14, घटाएंगे तो ये 7 से 7 का कहानी खत्म।
यहां क्या बचा? चौदह। तो चौदह में कौन घटेगा? ए। तो जीरो तो कभी आने वाला अब नहीं है, तो क्या आना चाहिए? ग्यारह। यस या नो? तो चौदह में क्या घटाएं कि ग्यारह आए? तीन। इसका मतलब ए का मान क्या रखना होगा? तीन। ए तीन हो गया और बी कितना? चार। तो बोलिएगा क्या हो जाएगा? चार माइनस तीन कितना? एक। ऑप्शन नंबर चार। <clears throat> चलिए आगे की ओर बढ़े बच्चे। अगला उन्नीसवां नंबर। ओह ए, ये तो बन जाएगा, बट ऐसा मत कीजिए। क्या औसत एवरेज नहीं निकालिएगा? कौन कौन है? सत्तर से नब्बे के बीच। सबसे पहले एक चीज कंसेप्ट सीखिएगा, जो भी संख्या अभाज्य होगी ना उसका इकाई अंक या तो एक आएगा या तीन या सात या केवल किसको छोड़ के, दो और पांच को छोड़ के। इस चीज को ध्यान रखना है। दुनिया का जितना अभाज्य संख्या होगा दो और पांच को छोड़ के यही चारों में से कोई एक क्या होगा, आएगा। अब लिखने का तरीका, केवल सत्तर से नब्बे पकड़ेंगे तो सत्तर से अस्सी और अस्सी से नब्बे। अब टोटल एक एक करके नहीं ना देखना होगा, हमें केवल चारे गुना अंक देखना होगा जिसका इकाई अंक एक, फिर क्या आएगा तिहत्तर, फिर रुकिए पहले लिखने दीजिए, फिर लेकिन आप बताइए क्या सतहत्तर अभाज्य होगा? नहीं, कट रहा है। फिर यहां से कौन जाएगा? इक्यासी, क्या इक्यासी अभाज्य होगा? फिर कौन सा पकड़ें? तिरासी, फिर सतासी होगा। अरे आठ सात पंद्रह, तीन से कटेगा, फिर नवासी। यही ना चार गो मिला हमें, कै गो? पांच गो। तो सबको जोड़ के कै गो संख्या है? अब बटा में कितना? पांच। आंसर कितना आ रहा है? सेवेंटी नाइन। चलिए अगला, इसको तो डायरेक्ट मुजवानिए बना सकते थे आप, क्या कैसे बनेगा? एक दुकानदार अपने माल पर क्रय मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक मूल्य और प्रत्येक पर दस प्रतिशत की छूट, तो उसका लाभ प्रतिशत। बहुत तरीका होगा दोस्तों बनाने का। मान लिए क्रय मूल्य कितना था सौ, तो अंकित कितना किया एक सौ, और छूट कितने का दिया दस, दस छूट का मतलब नब्बे, तो एक सौ बीस का बारह नवा कितना का लाभ हुआ? या तो ऐसे बनाइए या कोई बच्चे A plus B plus A into B upon सौ, बीस प्रतिशत अधिक अंकित किया, फिर कितना छूट दिया दस, अब प्लस, ऐसा ही बनाए थे क्या? जैसे बनाना है बनाइए। ये कट गया, बीस माइनस दस, दस माइनस दो कितना आठ।
क्या हो गया? आठ परसेंट का लाभ होगा। करके हम लोग सारे प्रॉब्लम का कंसेप्ट के साथ एकदम डिस्कशन देखेंगे। जहां कहीं भी आपको प्रॉब्लम होगी आप बेहिचक क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलिए पहला नंबर में याद कीजिएगा, हम आपको एक रिजल्ट बताए थे कभी। यदि ये सर्कल है दोस्तों, लिखते भी चलिएगा साथ ही साथ, ये सर्कल है और यदि यह इसका क्या है, व्यास है। यहां से हम जीवा खींचे और बढ़ाने पर कहां पर मिल रहा है, कहीं पर मिला, और ये इसके केंद्र से मिलाए, कुछ याद आ रहा है? यदि यह एंगल आपका क्या है, अल्फा है, तो ये वाला एंगल हम कभी आपको बताए होंगे नब्बे माइनस कितना, अल्फा बाय टू। लेकिन कब ये सही होगा, जब ये क्या होगा दोस्तों, व्यास होगा। समझ में आ रहा है ना? अब लैंग्वेज पढ़िए, प्रॉब्लम का क्या कहा। ओ केंद्र वाले एक वृत्त में एसी और बीडी, यदि हम इसको एसी जीवा बोले और इसको क्या बोले दोस्तों, बीडी बोले, तो एसी और बीडी को बढ़ाने पर कहां पर मिलती है, बोलिए ई पर। ये प्रॉब्लम में कहा है ए बी इसका क्या है, व्यास है। अब क्या दिया हुआ है, ए ई बी कहां है दोस्तों, ए ई बी, ये एंगल कितना है छत्तीस, तो डी ओ सी ये एंगल पूछा है। ये एंगल छत्तीस दिया है तो नब्बे माइनस कितना, अल्फा बाय टू बराबर छत्तीस। एक लाइन में कैलकुलेशन कीजिएगा, लिखना कुछ नहीं है। ये छत्तीस इधर गया तो नब्बे में घटा छत्तीस कितना, बोलिए चौवन। इधर क्या हो गया अल्फा बाय टू, तो अल्फा बराबर चौवन का कई गुना, दो गुना, तो अल्फा बराबर कितना हो गया एक सौ आठ। इस तरीके से कैलकुलेशन करके आगे बढ़ते चलना है। चलिए ये प्रॉब्लम बहुत बार हम आपको बताए हैं, यहां पर ध्यान दीजिएगा। इधर उड़ा दें दोस्त, कलम थोड़ा सा स्पीड में चलाइएगा ना, मजा आएगा। यहां से सबसे पहले पहला प्रॉब्लम बनता है मूलधन क्या होगा, दूसरा प्रॉब्लम क्या बनता है रेट क्या होगा। उसके बाद इस प्रॉब्लम को आगे बढ़ा के और कुछ चीजों को जोड़ के पूछा है।
कोई धनराशि साधारण ब्याज पर तीन वर्ष में कितना है? उनचास हजार छह सौ और पांच वर्ष में कितना है? छप्पन हजार कितना? पांच सौ है। आप हमें बताएं, आप चाहते तो डायरेक्ट लिख सकते थे, ये लिखने का कोई जरूरत भी नहीं था। तीन साल में उनचास हजार छह सौ मिश्रधन है ना, और पांच साल का मिश्रधन कितना है प्यारे बच्चे बोलिए, यहां पर छप्पन हजार है। अब बताइए दोनों के बीच गैपिंग कितने साल का? दो साल का। यहां अंतर कितने साल का हो गया बोलिए, कितना? चौसठ सौ का अंतर। तो ये जो चौसठ सौ मिला, ये दो साल का क्या मिला हमें? ब्याज मिला, साधारण ब्याज मिला। अब या तो तीन साल या कितना? पांच साल। हमें तो हर हाल में रेट पहले कैलकुलेट करेंगे तब तो दो प्रतिशत अधिक रेट लेंगे ना। तो रेट के लिए हमें क्या चाहिए? मूलधन चाहिए। तो इसका मतलब दो साल का चौसठ सौ, तो एक साल का कितना? बत्तीस सौ। एक साल बत्तीस तो कितना? तीन साल का कितना आ गया? छियानबे सौ। तो तीन साल का साधारण ब्याज छियानवे, तीन साल का मिश्रधन उनचास हजार छह सौ। यदि मूलधन की बात करेंगे तो उनचास हजार छह सौ में क्या घटेगा दोस्तों? कितना आ जाएगा बोलेंगे कोई? चालीस हजार। तो अभी तक जो प्रॉब्लम पहले पूछता था वह क्या पूछता था? मूलधन क्या है। तो मूलधन पूछेगा तो आंसर कितना? चालीस हजार। लेकिन यहां से पहले हमें क्या कैलकुलेट करना होगा? रेट। रेट का मतलब ब्याज गुना सौ। यदि ब्याज पकड़ेंगे तो समय दो, ये पकड़ेंगे तो समय एक। अतः हम ब्याज कितना पकड़ रहे हैं? बत्तीस सौ गुना कितना? सौ। अब बटा मूलधन कितना आया है? चालीस हजार अब गुना समय कितना? एक। ये देखिए चार जीरो का कहानी खत्म, चार से कितना बार में? आठ। तो यदि इस प्रॉब्लम में रेट पूछता तो आंसर कितना? आठ। ये प्रॉब्लम दो गो प्रॉब्लम मिल के बनाया है। पहला स्टेप क्लियर। अब क्या कह रहा है, यदि ब्याज की दर दो प्रतिशत क्या होती? अधिक। अब बताइए ब्याज कितना है? आठ। तो दो प्रतिशत अधिक होने का मतलब कितना हो जाता मेरा?
दस परसेंट। तो बोला है कितने साल में राशि क्या होगी? दो गुनी। आप याद कीजिएगा, अब प्रॉब्लम क्या बना, कोई राशि किस दर से, दस प्रतिशत की दर से कितने साल में कई गुनी होगी? दो गुनी। याद आ रहा है आपको? समय बराबर क्या हो जाएगा, जितना गुना होगा उससे एक कम बटा आर इंटू हंड्रेड पर, ये ईयर में ना हो जाएगा, यस या नो। तो अब रेट कितना मिल गया मेरा, दस, करवाना कितना गुना है, दो गुना। प्यारे बच्चे, हमें ये चालीस हजार से अब कोई लेना देना नहीं है। तो समय क्या हो जाएगा, दस, दो गुना करवाना है, दो माइनस एक इंटू कितना, हंड्रेड ईयर में जाएगा, एक ये कट गया, इसका मतलब कितना, दस साल। दो दो प्रॉब्लम को मिक्स करके यहां पे प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, पूछा गया है। लिखते चलिएगा, थोड़ा कलम स्पीड में चलाइएगा। चलिए आते हैं नेक्स्ट नंबर की ओर। प्रॉब्लम तो है, आगे की ओर बढ़ें। ये सब बना था कि नहीं दोस्त? हाँ, थोड़ा सा समय सब में लगेगा। अब ये देखिएगा पाई चार्ट, मतलब ये मिक्स ग्राफ दिया गया है। सारे बच्चे देखिएगा पहले, तब हम इसको ऊपर करेंगे। लिखा क्या है, पाई चार्ट पांच स्कूल में विद्यार्थी का प्रतिशत और तालिका प्रत्येक स्कूल में लड़के और लड़की के अनुपात को क्या करता है, दर्शाता है। मतलब ये डुअल नेचर का ग्राफ है। एक में हमें पाई चार्ट को देखना है और एक में क्या करना है, टेबल को देखना है। तो हम थोड़ा ऊपर कर दिए हैं, यहां पर दिख गया होगा। अब क्या दिख रहा है सारे बच्चों को? अब क्या है, ये जो है ये परसेंटेज में दिया है और ये लड़की और लड़का का अनुपात दिया हुआ है। अब हम ग्राफ कैसे पढ़ेंगे? यदि हमसे स्कूल ए में स्टूडेंट का परसेंटेज बोलेगा तो कितना परसेंट, अट्ठाईस, लेकिन लड़की और लड़का का अनुपात बोलेगा तो तीन अनुपात चार। लेकिन हम यहां देखिए प्रॉब्लम पूछ क्या रहा है आपसे, क्या कह रहा है प्रॉब्लम, समझिएगा, अच्छा प्रॉब्लम है। सभी पांच स्कूल की लड़कियों की कुल संख्या को पाई चार्ट के रूप में दर्शाया जाए तो बी के संगत त्रिज्यखंड कोण का मान। अच्छा, हमें जो अब दर्शाना है पाई चार्ट में, केवल किसको दर्शाना है, लड़की की संख्या को। तो लड़की का परसेंटेज पता होना चाहिए, कैसे निकलेगा आप बोर्ड पे देखिए। ए में अनुपात कितना, तीन चार, मुजवानी लिखेंगे। ए का परसेंटेज अट्ठाईस, तो तीन चार सात, सात का मान अट्ठाईस, एक का मान चार, तो तीन का मान। हम केवल लड़की को न लेके चलें, बारह परसेंट में जाएगा ये, ये संख्या न ना होगा, ये ये क्या निकलेगा, परसेंटेज। रहने दीजिए उसी रूप में। बी में टोटल कितना, पांच यहां पंद्रह, पांच का मान पंद्रह, एक तीन तो दो कितना, लड़की का परसेंटेज कितना छह, अस्सी में पांच तीन आठ, टोटल कितना चौबीस, तो आठ तिहाई तो तीन पचे पंद्रह। इसमें बताइए दो एक तीन छह के अठारह, तो एक का मान छह, और इसमें चार एक पांच, पांच पंद्रह एक तीन तो चार। अब यदि हम किसको दर्शा रहे हैं पाई चार्ट में, बी को। अब ये समझाने के लिए हम थोड़ा सा ये कर रहे हैं, ये एक पाई चार्ट बनाएंगे, ऐसे ऐसे करके सब दर्शाएंगे ना टोटल, यस या नो, जयगो रहेगा। तो ए में कितना बारह, बी में तो टोटल कोई जोड़े हैं कितना इक्यावन। इसका मतलब क्या है, ये टोटल जो परसेंटेज है यहां पर वो कितना दर्शाएगा इक्यावन, लेकिन डिग्री में कितना दर्शाएगा, अरे बोलिए ना, डिग्री में कितना दर्शाएगा तीन सौ साठ। मतलब यदि लड़की की बात करेंगे तो इसी इक्यावन के कारण कितना, लेकिन हमें केवल किसका देखना है, बी का। बी में कितना गर्ल्स है नौ, तो हमें नौ का, अच्छा कितना है छह, छह का मान चाहिए। इसको तो प्रेम से लगभग में ना है जी, प्रेम से कैलकुलेट करना पड़ेगा और कोई उपाय नजर नहीं आ रहा है। तीन से कई बार में, तीन से दो, तो सात सौ बीस अब बटा में सत्रह, सत्रह चौके अड़सठ, सत्रह दुनाई चौंतीस, बयालीस दशमलव समथिंग, तो ऑप्शन में कौन सा बयालीस डिग्री। अच्छा अच्छा है यहां पर, जल्दी जल्दी कलम चलाते चलिए, थोड़ा सा समय का अभाव है मेरे मित्र। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यदि आप जल्दी से अनुमति दें तो बढ़ें कि छापिएगा? नहीं छापिएगा तो छापिए, जल्दी जल्दी। अगला, ये, ये तो घिसा पिटा प्रॉब्लम पूछा है नहीं जी।
अरे देखिए कीजिए का, यहां समझने पे फोकस रखिए, समझ जाइए और तुरंत रूम पे जाके क्या कीजिए, अटेम्प्ट लीजिए। लेकिन आप करते क्या है, यहां पे छापने पे ध्यान देना है और रूम पे जाके कोनो और ड्यूटी पूरा करना है, हैं? अभी देखिए यूपीएससी का रिजल्ट दिया ना जी, 21 साल की लड़की सब यूपीएससी क्वालिफाई कर रही है, मामूली बात है, हैं? 21 साल तो सब, तो इसमें 21 साल से क्या होगा अब सोचिए। और चारों टॉपर, तीन चारों लड़की ना है, पहला दूसरा तीसरा लगातार लड़की है। सोचो रे लड़का सब, हाँ क्या होगा, तो पढ़ना पड़ेगा दोस्त, यूपीएससी है दोस्त, घस के एकदम रगड़ घस करना पड़ेगा। चलिए क्या कह रहा है, 5 आदमी और 2 लड़के 30, देखिए कम उम्र में नौकरी लीजिएगा ना उसका मजा कुछ और रहेगा। बुढ़ारी में नौकरी लीजिएगा ना वो सिर्फ जिंदगी क्या होगा, कटेगा, लगेगा कि चलो जिंदगी एगो महीना महीना मिल रहा है। कम उम्र में नौकरी लीजिएगा कितना मजा कीजिएगा सोचिए। अब बुढ़ारी में लीजिएगा तो सब चीज तो है, इसलिए जितना जल्दी होता है लेके निकलिए। 5 आदमी और 2 लड़के 30 दिन में उतना ही काम करते हैं जितना 7 आदमी और 10 लड़के। लिखने का तरीका ये सब, यदि ये सब प्रॉब्लम भी नहीं बन रहा है अभी, बहुत मेहनत करने की जरूरत है, क्योंकि ये सब प्रॉब्लम पैटर्न का प्रॉब्लम है ना, एक के पैटर्न पे ये क्या है चलता है। 5 आदमी और कितना, 2 बालक, किसी काम को कितना दिन है, 30 दिन। और फिर क्या है बताइए, 7 आदमी और 10 लड़का उसी काम को कितना दिन है, 15 से कई बार में 2। अब एक बार में कैलकुलेट करेंगे, 5 दूनी 7 इधर आया कितना, 3 मेल बराबर, 2 दूनी 4, 4 इधर गया 6 बॉय, तो 3 से कई बार में मेल बटा बॉय बराबर कितना, 2 बटा 1। तो जहां मेल होगा वहां क्या पकड़ें, ए 2, और जहां बॉय होगा 1। एक के बार लिखेंगे, मेल के जगह 2, 5 दूनी 10, 2 एकम 2, कितना 12 गुना 30, टोटल वर्क यही हुआ। अब ये वर्क करवाना किससे है हमसे, 40 पुरुष और कितना लड़का, एक्स लड़का, तो पुरुष के जगह 2 और लड़का के जगह 1, तो 40 दुनाई 80 प्लस एक्स कितना दिन है बोलिए, 4 दिन। 4 से ये 12, 30 तिहाई 90, 90 में 80 गया 10। कुछ नहीं सोचना है इस सब में।
चौथा के बाद पांचवा। अह, पक्का ये प्रॉब्लम जो है ना कैलकुलेशन है, लेकिन हम कैलकुलेशन को आपके लिए आसान बनाएंगे। कितनों कुछ कीजिएगा तो थोड़ा सा इसमें तो कैलकुलेशन जाएगा, क्योंकि ई बदमाशी क्या किया है, छह महीना तक तो ठीक था, लेकिन छह महीना के बाद हर एक महीना बढ़ रहा है, यस या नो? और उधर क्या हो रहा है, तो हर एक महीना का मतलब अब छह गो न लेके चलना होगा, सातवां महीना, आठवां महीना, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां। लेकिन अब यहीं पे आप लॉजिक सुनिएगा, कैलकुलेशन जितना आसान कीजिएगा उतना बेहतर होगा। आपको पता है कि पार्टनरशिप में प्रॉफिट का बंटवारा क्या होता है, कैपिटल इनटू टाइम के रेशियो में। अच्छा, हम बात किसका करते हैं, रेशियो का। तो रेशियो में जो कॉमन टर्म होता है उसको क्या करते हैं, काट देते हैं पूंजी वाला, यस या नो। तो अब यहां पर देखिए ए बी सी, ए कितना लिया चालीस हजार, बी अड़तालीस और सी अस्सी हजार। छह महीना बाद, इसका मतलब छह महीना तक तो सबका यही चला होगा। अब क्या कहा, वर्ष के शेष समय के लिए ए हर महीने यही ई चोट्टा वाला काम किया, हर महीने, समझ में आ रहा है ना, कितना लगाया चार हजार। बी हर महीने कितना लगाया चार हजार, और सी हर महीने चार हजार निकाला। प्रॉब्लम देखने में बड़ी आसान है, आसान वाकई में, लेकिन थोड़ा सा कैलकुलेशन। अब हम करते क्या है यहां पर, मेरे बातों को सुनिएगा। सबसे पहले कॉमन टर्म को कटाते हैं हम, तो लगभग बच्चा केवल क्या कटाए होंगे, तीन तीन गो जीरो कटाए होंगे, यस या नो? बिल्कुल सही है, लेकिन और यदि कटे तो कटा लीजिए ना, आपका कैलकुलेशन क्या होगा, आसान। अब बताइए, यहां चार, यहां चार, यहां सब चार चार से कटेगा ना अभी, तो चार से इसको कटा के क्या रखे, दस, चार से बारह, चार से, और यहां एक, यहां एक और यहां एक। क्या दिख रहा है ना सारे बच्चे को? अब यहां के बाद हम काम करते हैं, खाली बोर्ड पे देखिएगा, हां हां करते रहिएगा, नहीं हो समझ में आएगा तो। अब, अब बताइए आप, एक कितना लेके चलेगा, दस, कितने महीना, छह महीना, तो दस छके, चाहते तो एक के बार में लिख देते हम, हो गया। बी कितना लेके चलेगा, बारह, कितना महीना, छह महीना, तो प्रॉफिट बारह छके। और सी कितना लेके चलेगा, बीस, कितना बोलिए, छह महीना, छह महीना ना जी, अरे हाँ ना। लेकिन इसके बाद थोड़ा सा आपको सही दिमाग से चलना पड़ेगा। क्या अब छह महीना के बाद जो हर एक महीना है, इसका मतलब सातवां महीना, यस या नो? सातवां महीना का मतलब इस समय कितना दिन चला? एक। आठवां महीना समय कितना दिन चला? एक। अरे इंडिविजुअल। अब ए क्या कर रहा है? चार हजार मिलाया, चार का मतलब कितना? एक। पहले से ए का कितना था? द-, अरे ए का पूंजी कितना था, अब कितना? ग्यारह चलेगा, या सो-, ए, गुना छह कैसे हो जाएगा? यही तो गलत कंसेप्ट है। गुना छह होगा दोस्त, ग्यारह गुना एक, क्योंकि ये सातवां महीना के लिए होगा, क्योंकि प्रॉब्लम में क्या लिखा है? हर महीने, हर महीने का मतलब एक एक महीना पढ़ना। अब ग्यारह गुना एक करने का कोई फायदा है? अब अगला महीना फिर चार हजार क्या किया? मिलाया। चार हजार मिलाने का मतलब कितना? एक। तो ये ग्यारह फिर बारह फिर तेरह फिर चौदह फिर फिर, तो ये जो मिलेगा, ये जो नेक्स्ट छह महीना होगा वहां ये मिलेगा। अरे बोलिए तो सही, यस या नो? अब बताइए बी में बारह तो पूंजी है छह महीना तक, लेकिन आगे हर महीना एक एक बढ़ेगा, तो यहां पे कितना चलेगा? तेरह फिर चौदह फिर पंद्रह। अरे एक के महीना के लिए तो एक से गुना करने से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। फिर अरे भाई तो करना पड़ेगा, फिर अठारह हो गया। ये अगला छह महीना के लिए बी का ये जाएगा। सी में कितना चला? बीस, लेकिन ए रुक इक्कीस थोड़े होगा, एक क्या किया है? आ निकाला है ना। सी क्या कर रहा है? चार हजार निकाल रहा है, तो कितना होगा? उन्नीस फिर अठारह फिर फिर सोलह फिर बोलिए पंद्रह फिर चौदह। ये नेक्स्ट छह महीना में जाएगा। अब जल्दी से कोई कैलकुलेट करके बताओ, दस छके ये सबको जोड़े हैं कोई? चलिए हम जोड़ते हैं, दस बीस तीस, यहां साठ हो गया, साठ और पांच पैंसठ, पांच सत्तर, दस अस्सी, एक इक्यासी। बोलते चलिएगा, इधर जोड़ के बताइए जल्दी से आप लोग। बारह छके बहत्तर और यहां साठ तो हो गया दस दस वाला, और साठ और पांच चार नौ तीन बारह, साठ बारह बहत्तर छह कितना अठहत्तर, अठहत्तर और सात कितना हो गया आठ सात अठहत्तर सात कितना हो गया अठा पचासी और आठ तिरानवे, ये तिरानवे देगा। इधर जोड़ के बताइए आप, यहां टोटल कितना हो गया, ये और ये जुटेगा बोलिए, एक आठ छह चौदह, एक सौ इकतालीस बनेगा। यहां क्या बनेगा बोलिए, तीन दो पांच और नौ सात सोलह, एक सौ पैंसठ बनेगा। यहां कोई जोड़े थे एक सौ बीस, अब बोलिए यहां निन्यानवे कंफर्म ना, तो नौ नौ दो ग्यारह दो सौ उन्नीस, यही तो उसके प्रॉफिट का रेशियो आ गया। तो टोटल प्रॉफिट की बात करेगा, कट रहा है क्या कोई तीन से, पांच एक सौ तीन से कट रहा है, कटा दीजिए तीन से कई बार में, तीन चौके बारह, तीन सते तीन पचे पचपन, तीन सते तिहत्तर, तो टोटल कितना हो गया, पांच सात बारह और तीन पंद्रह, आए किसमें माइनस होगा रे, ये कस के अब घोलटा देंगे पूंजी। अरे सुन, पूंजी में ना माइनस होगा जी, टोटल प्रॉफिट कैसे निकलेगा, पहला छह महीना का और इधर के छह महीना दोनों का क्या होगा, योग ना होगा दोस्त। माइनस किसमें होता है, पूंजी में। पूंजी में तो हम माइनस करिए दिए ना। चलिए अब यहां जोड़े थे, कितना आ रहा था बोलिए, अरे भाई बोलना, एक सौ, चलिए लिए सात पांच बारह तीन पंद्रह पांच एक सात पांच बारह चार सोलह, एक सौ पचहत्तर के कारण कितना है सिक्स सेवन टू, और गुना कितना हमसे किसका, सी, सी का मान तिहत्तर। अब इसको तो प्यार से कैलकुलेट करना होगा। चलिए पच्चीस से कई बार में सात, अरे भाई सुन मेरा तरीका कैसे, सुन सुन इधर, पच्चीस से कई बार में सात, आ ई दो गो जीरो पच्चीस से कई बार में हो गया, कहानी खत्म। सात से, सात से अब यहां एक गो ना जीरो है, यहां देखिएगा खाली सात से सात नवा तिरसठ, सात छह के नौ सौ साठ मिला। अब मेरा लॉजिक सुनिए, गुना क्या मिलेगा, नौ सौ साठ गुना चार गुना, तो एक गो ना जीरो आएगा आंसर में, एगो जीरो ये तो कट गया। लेकिन अब बताइए गुना करेंगे तो चार तिहाई बारह, दो छह के बारह दो जाएगा, अरे जीरो के बाद दो ना आना चाहिए, है। बच गए बाल बाल गुना से, और नहीं तो गुना कीजिए। एक तो ऐसे ही प्रॉब्लम एकदम टनाटन वाला है, और ऊपर से गुना, ध्यान रखिएगा। कितना छोड़िएगा, छोड़ देंगे। आपको सबसे आसान बुझाता है बोलना क्या, छोड़ देंगे। हाँ? <coughs> प्रॉब्लम है, आप क्या चाहते हैं कि सब वैसने प्रॉब्लम पूछे? चल लिख ले, आगे बढ़े। प्रॉब्लम में कुछ नहीं था, ई जो खाली जोड़ना पड़ गया ना आपको, वही आपको थोड़ा सा लग रहा होगा, और कुछ ना है प्रॉब्लम। जल्दी से फोटो खींच लीजिए, नहीं लिख पाए हैं तो। आगे बढ़े। अभी पांचे गो प्रॉब्लम हुआ है रे भाई वाह, आगे क्लास है फिर तुरंत। चल उड़ा दें इसको, हाँ उड़ा दें। अब जल्दी जल्दी कीजिए। एक वृत्त में ए बी सी डी एक क्या है, चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज का मतलब समझ में आ रहा है ना, चारों शीर्ष कहां होगा, वृत्त के परिधि पर कर दिए हम। ए बी, खाली लिखिएगा स्पीड में, सी डी। अब क्या कह रहा है, एसी और बीडी एक दूसरे को बिंदु पी पर क्या कर रहे हैं, प्रतिच्छेद। एसी और बीडी कहां पर प्रतिच्छेद कर रहा है, पी पर कर रहा है। अब क्या दिया है, ए बी बराबर एसी। बोर्ड पे देखिए, ये ए बी और ये टोटल एसी आपस में बराबर है। ये एंगल कितना है, 48। अब आप गौर से देखिए, ए बी सी को त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, 180 में कितना निकल गया, 48, तो कितना बचा बच्चे, एक सौ चार तीन सात, एक सौ बत्तीस। अरे यस या नो। अब ये 132 कौन कौन होगा, ये एंगल और ये, और दोनों एंगल आपस में क्या होगा, बराबर, क्योंकि बराबर भुजा के सामने का कोण बराबर। इसका मतलब ये 132 दो बराबर भागों में बटा, दो छह के बारह छियासठ आ गया। तो ये जो एंगल बी आया, ये टोटल कितना दिया, छियासठ, और ये भी छियासठ होगा, हमको इससे कोई लेना देना नहीं है। ए डी सी, ए डी सी ये एंगल चक्रीय चतुर्भुज के कारण आमने सामने कोणों का योग 180, तो ये क्या हो गया बताइए, 180 माइनस छियासठ, इकाई अंक 4, सिंगल है, कुछ नहीं सोचना है, दो गो है, सोचना है, कितना आ रहा है, 114। अरे भाई सोचने पे मजबूर कर दिया तो नहीं, यदि नहीं रहता तो घत से मार के बढ़ते। 100 कितना, 14। जल्दी जल्दी लिखिए दोस्त। ए, बोर्ड मास तो हम जानबूझ के दे रहे हैं क्योंकि आपके एग्जाम में बोर्ड मास फिक्स है और बोर्ड मास में बनाना आप ही को है, है ना, कि हम बना दें।
उड़ा दें इसको। चलिए बता देते हैं कैसे बनाना है, सुनिएगा। सबसे पहले आपको ये पूरे ब्रैकेट को सॉल्व करना होगा। कोई किए हैं? यहां से इधर सॉल्व किए होंगे, कटकुट हो गया होगा, जीरो, यस या नो। अब हम करने वाले हैं। फिर इसके बाद पहले किसका क्रिया होगा? ऑफ का हो गया। अब भागा है तो पलटी मार जाएगा, फिर यहां आएगा, ये हटेगा, आराम से घटा दीजिएगा ना। बना दे कि बढ़ हैं? हाँ बढ़ जाएं, क्योंकि प्रॉब्लम बहुत है अभी, इसमें कुछ नहीं है। ये प्रॉब्लम फिर देखिएगा, फिक्स रखिए ये सब प्रॉब्लम। आदित्य अपने निजी संग्रह से दो कलाई घड़ियां प्रत्येक बारह हजार छह सौ रुपये में मूल्य पर बेचता है। पहली घड़ी पर छब्बीस लाभ और दूसरी घड़ी पर दस प्रतिशत हानि। बनाने का टेक्निक सुनिएगा, सीपी और एसपी। पहला केस में छब्बीस प्रतिशत लाभ, छब्बीस लाभ का मतलब खरीद सौ तो बिका कितना में होगा एक सौ छब्बीस, कटेगा तो कितना आ गया बोलिए पचास और तिरसठ, अरे दो से कटा, यस या नो। और फिर क्या बोला, दूसरी घड़ी पर दस प्रतिशत का क्या होता है हानि। दस प्रतिशत हानि का मतलब सौ का सामान नब्बे, तो जीरो से जीरो कटा, क्या हो गया बोलिए दस का नौ। लेकिन प्रॉब्लम में क्या बोल रहा था, दोनों कलाई घड़ी प्रत्येक बारह हजार छह सौ के मूल्य पर बेचता है। इसका मतलब अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम दोनों का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए बराबर। यहां तिरसठ है, यहां नौ, क्या ये बराबर है? बराबर करने के लिए क्या करना होगा, सात से गुना, सात से गुना किए तो सत्तर और ये तिरसठ। इसका मत, अच्छा इसमें किसी से गुना करने की जरूरत नहीं ना है। इसका मतलब ये पचास और सत्तर, तो टोटल क्रय मूल्य कितना एक सौ बीस। ये तिरसठ और तिरसठ, तो टोटल सेलिंग कितना एक सौ छब्बीस। एक सौ बीस का सामान कितने में बिका एक सौ छब्बीस में, कितने का लाभ कहां से, आ गुना सौ। तो बताइए क्या आ गया बच्चे, छह दूनी बारह, दो से कितना पांच परसेंट का क्या हुआ, गेन हो गया। नम्मा नंबर, नम्मा नंबर सबसे बेहतरीन तरीका, putting the value getting the result. जब भी ऐसा सिचुएशन दिखे अपने मन से कोई भी वैल्यू मानिए जहां पर कंडीशन मेरा क्या हो, फुलफिल हो। अच्छा जीरो पुराना है, हम इसको वन बोले, इसको भी वन, इसको क्या बोल दिए टू, तो one plus one two minus two zero. और यहां भी कंडीशन सब फुलफिल है। ऐसा नहीं कि जीरो पुराना है, एगो को जीरो वन माइनस वन, तो यहां अनडिफाइंड टर्म आ जाएगा ना। अब क्या करते हैं, x के जगह, चलिए पहले y है, y का स्क्वायर किए तो दो का स्क्वायर कितना चार, और नीचे टू एक्स वाई, एक्स और एक्स जेड वन वन, तो कितना आया ये दो माइनस एक्स स्क्वायर एक का स्क्वायर एक, टू वाई जेड, वाई कितना दो दूनी चार, अब माइनस फिर बोलिए जेड का मतलब एक, टू एक्स वाई, एक्स एक है वाई दो है, दो दूनी, अब इसको सॉल्व नहीं कर लीजिएगा जी, दो माइनस एक बटा दो तीन बटा दो आ गया ये, अरे एक बटा चार एक बटा चार एक बटा दो हो जाएगा, तो दो माइनस एक बटा दो। चलिए दसवां नंबर एट, इसका लॉजिक मेरा सीखिएगा सबसे सॉलिड। क्या है लॉजिक? अट्ठासी से विभाजित का मतलब कितना से? आठ और आठ का विभाजिता नियम, अंतिम तीन अंक आठ से कटे। यहां देखेगा चार छ बी, अठी अठ पंचे छ जाएगा तो छ आठ के पहरा में किसमें चौसठ, इसका मतलब बी का मान। अब कुछ बच्चा क्या करेगा, ग्यारह से भी चेक करेगा तब तो ए का मान आएगा, लेकिन यहां उसकी कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ऐसा पूछा गया है। क्या पूछा है? बी का पावर ए। इसका मतलब जो भी आंसर होगा चार के पावर के रूप में होगा। चार का पावर कहियो इक्यासी देगा, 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 कौन सा देगा? चौसठ। हमको ए से कोई लेना देना नहीं। हाँ, तकलीफ कब होता? जब ऑप्शन में आपका सोलह रहता, आपका फिर क्या दो सौ छप्पन कुछ ऐसा रहता, तब हम ए के मान पे जाते। अब समझ में आ रहा है ना, ए का मान कैसे निकलेगा? ग्यारह के विभाजिता नियम से बहुत बार बताए भी हैं। ये देखिएगा डायरेक्ट, यहां पे एक रिलेशन को याद रखिएगा, बहुत फायदा देगा, कम समय लेगा। एमपी बटा सीपी क्या होता है? सौ प्लस परसेंट प्रॉफिट अपॉन सौ माइनस परसेंट डिस्काउंट। अब देखिएगा क्या कह रहा है, अठारह प्रतिशत छूट देकर कितने का लाभ कमाया? चौबीस। अच्छा, चौबीस लाभ कमाया, छूट कितने का दिया? अठारह। तो क्या हो गया ये एक सौ चौबीस, अब बटा में कितना आ गया बोलिए? बेरासी। कट रहा है किसी से ये? आ, दो से कई बार में इकतालीस और दो से बासठ, बासठ बटा कितना इकतालीस। अच्छा, यहू लगभगे में है ना जी, तो पूरा कैलकुलेट कीजिए। यदि क्रय मूल्य कितना रखता है, क्रय मूल्य यहां कितना है इकतालीस, इसी इकतालीस का मान कितना है बोलिए पंद्रह सौ, तो हमसे अंकित मूल्य कितना बस। अब तो इतना कैलकुलेशन करना होगा क्योंकि हम बाय ऑप्शन भी अभी नहीं चल सकते हैं, क्योंकि ये किसमें पूछा गया है लगभग में, तो पूरा कैलकुलेट कीजिए। कोई किए हैं?
कितना? दो सौ तेईस उनसठ। यहां कोई रॉकेट साइंस नहीं लगेगा, यहां करना ही पड़ेगा। चलिए बारह नंबर, इसको कैसे बनाएंगे सुन लीजिएगा तरीका। यहां सबसे बेहतरीन, पहले इसको थोड़ा सा क्या करना है आपको, सिंप्लीफाई। आठ के पावर छह पंद्रह के तीन माइनस दो बराबर जीरो। अपने सुविधा के लिए इस पूरे में कितना से भागा दे दिए, के क्यूब से। जैसे भागा दिए हम के क्यूब से तो हमें क्या मिल गया दोस्तों, बोलिए तो, आठ के का पावर थ्री प्लस पंद्रह माइनस बराबर जीरो। तो अब हम कर क्या दिए, आठ के का पावर तीन माइनस इतना बराबर कितना, माइनस पंद्रह। लेकिन हमसे पूछ क्या रहा है, के प्लस वन बटा के। अब यहां पे थोड़ा सा यदि ऑप्शन आप देखिएगा ना, काम आपका क्लियर होगा। जो क्लियर कट दिखे, इसका मतलब ये जो आ रहा है, यदि हम दो बोलेंगे तो ये एक बटा आठ न जा रहा है चांसेस। मतलब के का मान यदि हम दो बोलेंगे तो यहां भी दो आएगा तो दो एक बटा दो होना चाहिए, आठ बोलेंगे तो आठ एक बटा आठ आना चाहिए। इसका मतलब या तो आठ आएगा या दो, या इसका उल्टा आएगा, क्योंकि उल्टा भी रखेंगे तो यही ना वैल्यू आएगा जी, यस या नो। इसका मतलब यदि हम यहां पर देखें तो आठ वाठ रखेंगे, आठ या दो रखेंगे तो बहुत ज्यादा हो जाएगा ना, क्योंकि आठ रखेंगे तो आठ का क्यूब गुना आठ, दो रखेंगे दो का क्यूब गुना आठ। इसका मतलब या तो हमें अब बटा में रखना होगा, एक बटा आठ या एक बटा दो। एक बटा आठ रखेंगे कंडीशन फुलफिल नहीं हुआ। यदि हम के बराबर क्या रखें, एक बटा दो, तो एक बटा कितना, आठ, आठ से आठ कट के क्या दिया, एक। यहां एक बटा दो लिए तो एक बटा ऊपर चले गए, आठ दूनी एक माइनस सोलह माइनस पंद्रह आ रहा है। मतलब के का जो मान आया वह क्या आया, वन बाई टू। तो इसका मान क्या हो जाएगा, one by two plus one, one by two, two कहां चले जाएगा, ऊपर। चलिए तेरहवां नंबर, ए, ये तो डायरेक्टे बन गया होगा। सबसे बेहतर यहां बाय ऑप्शन, जो ऑप्शन इसको क्या करे, सेटिस्फाई। और सोचने का तरीका, तरीका होना चाहिए सोचने का। यहां तेरह पुराना है तो सेक का जो भी एंगल पकड़ेंगे ना उसमें रूट वूट टर्म आना नहीं चाहिए। अब बताइए तीस यदि पकड़ेंगे तो काम गड़बड़ा जाएगा, क्या पकड़ना होगा, साठ। साठ पर एग्जैक्ट टू, तो तीन दूनी कितना है, पांच दूनी टेन साठ, रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर तीन दस तीन तेरह, ऑप्शन कितना, चार।
अगला, इसको फिर जैसे बनाना है बनाइए, कोई टेंशन नहीं। 900 किलोमीटर की यात्रा में 11 घंटे पूरी होती है। यात्रा का दो बटा पांचवा भाग, आप बताइए 900 का कौन सा भाग? दो बटा अठारह पंचे नब्बे, अठारह दुनाई कितना? 360। किस चाल से चले? 60। इसका मतलब कितना समय लगा होगा? 360 बटा कितना घंटा लगा दोस्त? 6 घंटा। टोटल कितना घंटा था? 11 में 6 घंटा निकल गया, बचा कितना? 5 घंटा। तो शेष दूरी, अच्छा शेष दूरी का मतलब 900 में कितना निकल गया? 360, तो बचा कितना? 504। यही तो शेष दूरी। तो इस दूरी को कितने घंटा में तय करना है? 5 घंटा में। तो चाल क्या होगा? दूरी बटा समय 108। नहीं समझ में आएगा बोलिएगा। इसको तो डायरेक्टे बना दीजिए, इस सब में कुछ नहीं सोचना है अब, क्योंकि जब डेटा आसान है। 15 संख्या का औसत कितना है? 30, तो योग कितना? पंद्रह तिया पैंतालीस, साढ़े चार सौ। इन संख्याओं में से 13 का औसत कितना? 32, तो ये 13 का योग कितना होगा? तेरह दुनाई छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, चालीस इकतालीस, चार सौ सोलह, तो बचा कितना? 34। अब क्या बोला है? शेष दो संख्या बराबर, तो संख्या क्या है? अच्छा ये 34 जो है वही दो वो संख्या है ना, और दोनों क्या है? बराबर, तो इसका मतलब कितना? 17 17 जाएगा दोनों। कुछ नहीं सोचना है, और नहीं तो फिर बहुत चीज सोचना पड़ेगा, दिमाग पे जोर नहीं देना है, जैसे चल रहा है चलने देना है। क्या आगे की ओर बढ़ते हैं। ये फिर रिजल्ट के रूप में याद रखिएगा, क्या ध्यान रखिएगा ये चीज, यदि कोई ट्रायंगल है आपका, ये इस पर क्या है? परपेंडिकुलर। अब ये इसका एंगल बाइसेक्टर, ये देखिएगा एंगल बाइसेक्टर है ये, ये रेखा क्या है? एंगल बाइसेक्टर, और ये क्या है? परपेंडिकुलर। अब हो सकता है ये इधर खिंचाए या इधर खिंचाए, ये निर्भर करता है एंगल पर, समझ में आ रहा है ना। तो अब जो ये जो एंगल होता है, ये एंगल दोनों आधार कोण के अंतर का क्या होता है? आधा होता है। हम यदि नोमेनक्लेचर कर दें ए बी और सी, क्लियर है?
एडी कहां पर लंब है? बीसी पर। और एई कोण इतना का क्या है? समद्विभाजक है। एक एंगल आपका कौन सा है? बी कितना है? अंठावन, और सी कितना है दोस्तों? चौंतीस। तो ये एंगल अभी बोले ना, ये एंगल यदि पूछेगा half of angle B minus angle C, बड़का एंगल में से किसको घटाइएगा? छोटका एंगल को। बहुत पूछा गया है, रेलवे के एग्जाम में भी खूब पूछ लेता ही। तो क्या हो जाएगा आंसर? एक बटा दो, अंठावन और चौंतीस का अंतर कितना? चौबीस, चौबीस का अधिया बारह डिग्री। सोलह के बाद सत्रह है, ये तो मुजवानिए खींच देते आप नहीं। तीस के केस में सामने की भुजा वन, सटी हुई भुजा, और नब्बे के सामने दो, लेकिन उसका जरूरत नहीं है। समतल भूमि पर बिंदु क्या है? पी से एक मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण कितना डिग्री है? तीस। यदि मीनार इतना मीटर ऊंची है तो बिंदु पी की दूरी। अच्छा, ये जो वैल्यू है किसके कारण है? एक, एक का मान 110 रूट थ्री, तो कितना का मान? तो रूट थ्री का मान तो इसमें कितना से गुना होगा? रूट थ्री से। अरे एक का मान ये तो रूट थ्री से गुना हो जाएगा ना, तो रूट थ्री गुना रूट थ्री तीन, ग्यारह तिया तैतीस, तीन सौ तीस। अगला नंबर अठारहवां। ये तो अब इसको बनाने का बहुत तरीका है, एगो न है। कोई बच्चा ये भी फॉर्मूला लगाए होंगे, जो यहां सबसे सीधा हुआ है वो देख लीजिएगा। वेतन में 50% कमी का मतलब दो से कितना? अरे 50 कमी 100 से 50 है ना, दो से एक। 50 वृद्धि का मतलब 100 से 150, दो से तीन। और फिर क्या बोला है? 100% वृद्धि, 100% वृद्धि का मतलब 100 से 200, एक से दो। कोना कोनी कटेगा तो कटा, ये टोटल कितना? दो, और यहां कोना कोनी कट गया, दो एकम दो, तीन एकम तीन। तो दो से कितना हुआ? कितना से बढ़ा? कहां से? गुना सौ, ये बढ़ रहा है ना, ऊपर एरो का मतलब वृद्धि, तो कितना परसेंट? पचास परसेंट। जिनको ऐसे नहीं बनाना है वो ऐसे बनाए होंगे। पचास का कमी अब पचास का वृद्धि, तो पच्चीस का कमी, अरे सेम से बढ़ा सेम से घटा, ऑलवेज कमी होगा। पचास बढ़ा पचास घटा, तो पच्चीस का ना, अरे एक्स स्क्वायर बटा सौ पता है कि नहीं कुछ? तो यहां दोनों मिलाए पच्चीस का कमी। अब ये पच्चीस का कमी किसके साथ? सौ वृद्धि, तो कैसे लिखेंगे इसको? माइनस पच्चीस प्लस माइनस पच्चीस गुना बटा कट गया, हो गया कितना बोलिए, पचास। पॉजिटिव में आया तो ये क्या देगा, ये गेन को बताएगा, वृद्धि को बताएगा। दोनों मेथड सही है। उन्नीस नंबर, अच्छा जब एक आकृति को गलाते हैं और एक नया आकृति बनाएंगे तो दोनों केस में आयतन को क्या करना होगा, बराबर। यहां इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या और तीस सेंटीमीटर शंकु दिया है ना, छोटा गोला बनाएगा, शंकु का आयतन बोलिए एक बटा तीन, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर, इक्कीस इक्कीस, एच कितना है, आ गोला का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यूब। लेकिन एक चीज देखिए, ये पांच एम एम है तो इसको पहले एक बटा दो, अरे दस से भाग देके ना सेंटीमीटर। अच्छा क्यूब करेंगे तो डायरेक्ट हम लिख दें एक बटा आ, ऐसा ऐसा कै गो, एन गो। नहीं समझे मेरी बात? अब यहीं पे कैलकुलेशन, एक बटा तीन पाई का कहानी खत्म, चार से कई बार में दो। अब मेरा लॉजिक सुनिए, यहां या तो गुना कीजिए, अरे सुनिए लॉजिक, एक के गो जीरो वाला आंसर होगा, दो से गुना होगा, ये ये कटा, लेकिन अब रुकना, दो गो है ना, अच्छा दो गो है, दोनों में छह है जीरो के बाद, उसको चेक मत कीजिए, इक्कीस है तो तीन से कटना चाहिए, अरे नहीं समझे, इक्कीस तीन से कटना चाहिए या सात सात से कटना चाहिए, तो तीन ज्यादा आसान है, पकड़िए छह दो एक तीन आठ, ये नहीं ना होगा, सिंगल बचा, बढ़ते चलना है एकदम, और नहीं मन मान रहा है तो गुना करना है। ये प्रॉब्लम देखिएगा, यहीं पे आपको फिर थोड़ा सा अच्छे ढंग से सोचना पड़ेगा। क्या ए और बी दो अभाज्य संख्याएं हैं, ए ग्रेटर देन क्या है बी, उनका एलसीएम दो सौ नौ है। अच्छा दोनों संख्या क्या है दोस्त, अभाज्य है, तो एलसीएम दोनों संख्या का क्या होगा, गुणनफल, क्योंकि दोनों क्या है, अभाज्य है। अच्छा एचसीएफ पूछता तो क्या होता, वन, क्योंकि दो अभाज्य संख्या का एचसीएफ वन जाएगा। अब यहां पे कैसे सोचेंगे वो दोनों संख्या, ये देखिए तो नौ दो ग्यारह से कट रहा है ना, ये यही चीज आपको सोचना था। इसका मतलब ये ग्यारह तो ये उन्नीस, ए ग्रेटर देन बी तो इसको ए पकड़ लीजिए, आ इसको बी पकड़ लीजिए, ए स्क्वायर माइनस बी, उन्नीस का स्क्वायर माइनस ग्यारह, एक में एक जाएगा जीरो, सिंगल ऑप्शन दिखा, नहीं समझे बात? अरे नौ नवा इक्यासी, एक में एक घटाइए, आ दू गो रहता तब सोच समझ करते।
क्या यहां तक कोई दिक्कत कि नहीं को? रूम पे जाके बनाते हैं कि नहीं? आ तो अब तो सही होना चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं एक ही तरह का प्रॉब्लम क्या हो रहा है, रिपीट कर रहा है। और जो प्रॉब्लम बार बार रिपीट कर रहा है उसको ध्यान रखिएगा, खास करके एगो एसआई वाला प्रॉब्लम हर एक सेट में वो चीज क्या है पूछा गया है, आने वाले समय में फिर पूछा जाएगा। तो चलिए आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं अगले क्लास में।